प्रिय छात्रों नमस्कार, Niraj Classes में आप सभी को स्वागत है। आज मैं आप सभी को सर्वसमिकाओं के प्रयोग से सरल करना bataunga. अगर आपको यह video achcha लगेगा तो एक लाइक करना है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए इस video को स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन है three x minus two y का square plus three x plus two y का स्क्वायर। इसको हल करना है किसके प्रयोग से? सर्वसमिकाओं के प्रयोग से। सर्वसमिकाओं यानी आप इसको Bijganit के सूत्र भी कहते हैं, उसके प्रयोग से इसको हल करना है। तो चलिए क्वेश्चन लिख लिए। अब देखिए यहाँ three x minus two y square है plus three x plus two y square है। तो देखिए इसको हम कैसे हल करेंगे, इस सूत्र के प्रयोग से हम हल करेंगे। यहाँ देखिए यह माइनस यानी ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, a square minus two a b plus b square, और यह प्लस है तो प्लस वाला सूत्र के यूज करके बनाएंगे a square plus two a b plus b square. तो चलिए क्या होता है ए स्क्वायर, तो ए कितना है थ्री एक्स है, यह ए हुआ और यह बी हुआ, आप इसको समझिए। तो ए स्क्वायर, तो ए के जगह थ्री एक्स है तो थ्री एक्स का स्क्वायर माइनस होता है क्योंकि माइनस वाला सूत्र है, ए माइनस बी का whole square a square minus two a b plus b square होता है। तो a square minus two a, a कितना है थ्री एक्स और बी कितना है टू वाई है, समझ गए, two a b plus b का स्क्वायर तो टू वाई का स्क्वायर, यह इंटू है, यहाँ आप चाहे तो गुना के चिन्ह भी दे सकते हैं, plus three x plus two y का स्क्वायर, तो यह ए प्लस बी का होल स्क्वायर पर इसको हम हल करेंगे। तो ए स्क्वायर, तो ए कितना है थ्री एक्स है, तो थ्री एक्स का square plus two a b, तो टू ए है, ए है थ्री एक्स और बी है कितना टू वाई, तो बी का स्क्वायर तो टू वाई का स्क्वायर, समझ गए। देखिए एक बार और समझिए, यहाँ ए माइनस बी का होल स्क्वायर किए हैं तो a square minus two a b plus b square plus यहाँ प्लस ए प्लस बी का होल स्क्वायर के यूज किए हैं तो a square plus two a b plus b square. अब इसको हल कीजिए, तीन का स्क्वायर कितना होता है नौ, एक्स है तो एक्स स्क्वायर, फिर तीन दूना छः दूना बारह, एक्स है और वाई तो एक्स वाई, फिर दो का कितना हो जाएगा, दो का स्क्वायर होता है दो दूना चार, वाई है तो वाई स्क्वायर, फिर तीन का कितना होता है नौ एक्स स्क्वायर, तीन दूना छः दूना बारह एक्स वाई, क्योंकि यह इंटू है, फिर दो के करेंगे तो दो दूना चार वाई स्क्वायर हो जाएगा। तो आपको यहाँ समझ में आया होगा, जैसे यहाँ थ्री एक्स का स्क्वायर किए हैं तो कितना होगा नौ एक्स स्क्वायर होगा। चलिए और समझा देते हैं कैसे कि जैसे थ्री एक्स है तो इसका एक्स स्क्वायर किए हैं तो स्क्वायर कैसे होगा, थ्री एक्स गुने थ्री एक्स कर देंगे तो कितना हो जाएगा नौ एक्स स्क्वायर। तो इसी तरह से हम नौ एक्स स्क्वायर लिख दिए, फिर तीन दूना छः दूना बारह एक्स वाई प्लस दो वाई का स्क्वायर, तो दो वाई का स्क्वायर है तो यानी दो बेर गुना करेंगे तो कितना हुआ है चार वाई स्क्वायर। इसी तरीके से सभी को हम हल करे हैं। अब देखिए क्या करना है आपको। देखिए यहाँ एक्स स्क्वायर यहाँ भी है और एक्स स्क्वायर यहाँ भी है, तो यह दोनों सेम है। इसके बाद नौ है और नौ है, तो इस दोनों को जोड़ लीजिए। अब देखिए खाली स्क्वायर और जो चर है वह सेम होना चाहिए, बाकी अंक कुछ भी रहे उससे हमें मतलब नहीं है। तो नौ नौ कितना हो जाएगा, अठारह हो जाएगा, कि दोनों प्लस है। अगर मान लीजिए यहाँ सात भी रहता तो जुड़ जाता, नौ सात सोलह हो जाता है। खाली चर और पावर समान होना चाहिए। अब देखिए माना माइनस बारह एक्स वाई और प्लस बारह एक्स वाई, तो ये माइनस बारह में से प्लस बारह घटा देंगे तो जीरो हो जाएगा, यानी चाहे तो इसको आप काट सकते हैं, समझ गए, क्योंकि बारह में से बारह घट जाएगा तो कितना होगा, जीरो बचेगा। उसके बाद कितना है चार वाई स्क्वायर और यह कितना है चार वाई स्क्वायर, तो ये भी प्लस है और ये भी प्लस है, यहाँ भी वाई स्क्वायर है यहाँ भी वाई स्क्वायर है, तो चार चार कितना हो जाएगा आठ, तो कितना हुआ आठ वाई स्क्वायर हो गया। तो इसी तरीके से आप इसको बना सकते हैं आसानी से। I hope यह video आपको अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा तो एक लाइक होना है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।